जैहिन जैभार्थ मेरे युवा साथियो इस करोना काल के समय में एक बहुत बड़ी रात और शकुन देने वाली खबर आई है मैं आपका दोस्त अजीत फोजी सुंगरपुरिया और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल ओम स्पोर्स केडमी तो साम दोस्तो आज बात करते हैं अध्यापक वरक की शिक्सक गुरू जिसका स्तान माता पिता के बाद आता है और बच्चा उनी से सीख कर डॉक्टर इंजिनियर आईस आईपियस और देश का भागे निर्माता बनता है समाज में अध्यापक को एक बहुती आदर के साथ देखा जाता है आज इस करोना काल के मुश्किल समय में रोजगार के आउसर को बढ़ावा देने के लिए सरकार नेक नई पहल की है केंदर ये शिक्ष्या मंतरी रमेश पोखरियाल निसंक ने गुरुवार को एक मेहतरपुन गोशना की और इस संबन में सभी राज्य और केंदर शासित परदेशों को इसमें जरूरी कदम उठाने के लिए सुचित किया है और ये प्रभावी फैसला 2011 के बाद टेट टीचर इलिजबिल्टी टेस्ट शिक्षक पतरता परिक्ष्या पास करने वाले उन सभी छात्रों को पुन माननता देने के लिए है जिनके सैट्टिविकट अब मानने नहीं रहे थे पहले ये परिक्ष्या पात साल तक मानने थी उसके बाद पिछले साल सरकार ने इसकी वैता बढ़ा कर साथ वर्स कर दी थी और अब इसकी वैता ताउमर यानि लाइफटाइम वैलडिटी के साथ में अब ये मानने है अभी गुरुवार को शिक्षा मंतरी ने ये गोशना की है और ये समय समय पर इसकी मांग उठती रही है राश्टी अध्यापक शिक्षा प्रिशद की मांग इसकी वैता को ताउमर करने के लिए लाइफ टाइम करने के लिए बार बार लंबे समय से की जा रही थी और आखिर सरकार ने इसको लागू कर दिया है शिक्षा मंत्री ने ट्वीट कर बताया कि यह फैसला रोजगार में नए आउसरों को बड़ावा देने वाला एक सकारात्मक कदम साबित होगा अगर आपने भी अध्याफक बनने का सपना संजोया है तो आपके टेट टीचर इलिजिबल्टी टेस्ट शिक्सक पातरता परिक्षा पास करनी पड़ती है अगर आप भी किसी सकूल में पढ़ाना चाहते हैं तो आपको यह प्रिक्षा पास करनी पड़ेगी अब इसकी वैत्ता ताउमर है आजीवन मानने रहेगा ये केंदर सरकार की तरज पर भी हरियाना सरकार ने भी अच्टेट की वैत्ता को आजीवन कर दिया है अब ये सुब समाचार 2011 में जिन छात्रों ने टेट की प्रिक्षया पास की थी उनके लिए एक अंतिमा उसर होगा अब मैं केंदर और सभी राज्य सरकारों से गुजारिश करूँगा कि जल्दी से जल्दी अध्यापकों के लिए रोजगार निकाले नई अध्यापकों के लिए विकेंशिया निकाले और उनको जल्दी फिलफ करे अर्याणा में माननी मुख्य मंतरी मनोलाल खटरजी से निवेदन है कि 2012 के बाद में कोई भी जेबीटी की विकेंशिया बरती नहीं निकली है तो जल्दी से जल्दी सरकारिश की और ध्याना करशित करे जै हिन जै भारचातियो